हेलो मेरा नाम है केतन और आप देख रहे हैं Alt News एक दिन लेट जरूर हैं लेकिन हम एक बार फिर लेकर आएं वीकली फैक्ट चेक्स के एपिसोड जिसमें हम देखेंगे कि बीते हफते हमने किन घलत खबरों की सचाई आपके सामने रखी यह सब ही फैक्ट चेक्स आप हमारी वेबसाइट altnews.in पर जाकर पढ़ सकते हैं हिंदी में पढ़ने के लिए altnews.in slash हिंदी पर जाना होगा आप altnews की एप भी डाउनलोड कर सकते हैं और misinformation के बारे में खुद को updated रख सकते हैं चलते हैं इस अफ़ते के पहले फैक्ट चेक्ट पर जो है दिशारवी से जुड लगा कि दिशारवी के वकील अखिल सिद्बल ये केस लड़ने के लिए 5-7 लाख रुपए प्रति सुनवाई चार्ज कर रहे हैं कॉलमिस्ट अभिजी तैयर मित्रा ने ट्वीट करते हुए ये क्लेम किया आपको बता दे कि 18 फर्वरी को दिल्ली हाई कोट ने निउस ब्र बल्ले से शेयर किया जाने लगा ट्विटर हैंडल अब्दुल्ला अंडर स्कोर जीरो एमे आर ने भी ये दावा किया इस हैंडल को बीजेपी नेता प्यूश गोईल और कपिल मिश्रा फॉलो करते हैं एक और ट्विटर हैंडल अट रेट सैफरन सुनंदा ने भी यही दा की उन्होंने बताया कि वो दिशारवी का केस बगएर कोई पैसे लिए लड़ रहे हैं अंग्रेजी में इसे प्रो बोनो कहा जाता है उन्होंने बताया कि दिशा की वकील वरिंदा भंडारी ने उनसे संपर किया था और इसके बाद वो दिशा के मीडिया ट्राइल से करता है वकील वरिंदा भंडारी ने भी हमें बताया कि अखिल ने बेहत शौर्ट नोटिस पर इस केस के लिए हमी भरी और उन्होंने प्रो बोनो ही ये केस लिया है इससे पहले भी दिशारवी के बारे में कई अववाहें उडाई गई हैं ताइम्स नाउ ने तो उन्हें स तरह तरह की बाते कहीं कहीं 22 साल की इंवायर्मेंट अक्टिविस से जुड़ी तमाम मिसिंफोमेशन के फैक्ट चेक्स आप हमारी वेबसाइट पर जाकर डीटेल में पढ़ सकते हैं हम चलते हैं आगले फैक्ट चेक की तरफ जिसके केंद्र में है रामदेव की पतंजली क की दवा कोरोनिल 19 फरवरी को एक खबर सामने बताय जाने लगा कि विश्व स्वास्ति संगठन यानी डव्यू एचो ने पतंजली की कोरोनिल को कोरोना वाइरस के इलाज के लिए अप्रूवल दे दिया न्यूज नेशन की एक रिपोर्ट में ऐसा ही कुछ बताया गया था पतंजली के सचापक रामदेव का दीपक चौरसिया ने इंटर्व्यू लिया आप पहले तो भूमिका बनाते हुए दीपक चौरसिया की बाते सुनिये दोस्तों मैं हूँ दीपक चौरसिया और आज बाबा रामदेव ने ये सिद्ध कर दिया है कि जो वो कहते हैं वो वो करते हैं उन्होंने कोरोनिल के बारे में बात कही थी तब इस बात पर बड़ा विवाद उठाता कि उनकी कोरोनिल किट क्या वाकई कोरोना का कारगर इला एक टीम आई हमारे और उसने डेड़ सो से ज्यादा देशों में हमने अब कोरोनिल से लेकर के सो से ज्यादा जो हमारी घिलोई घनवटी से लेकर आउला एलिवेरा से लेकर के तमाम तरह के चर्ण प्रास से लेकर कि वो प्रोडेक्ट जो हम यहाँ पर सैंटिफिक रिसाइ इसके साथ बनाते उनकी परमिशन दे दिये निउस 18 के एंकर किशो रजवानी ने भी रामदेव की प्रशंसा की और कह दिया कि कोरोनिल को डब्ली एचो की मन्जूरी मिल गई है डब्ली एचो से कोरोना की दवा अब दवा कह सकते हैं जिसको कोरोनिल पर मोहर लगने के बाद खुद हमारे साथ हैं स्वामी रामदेव और आचारे बाल कृष्ण जी एशियानेट निउस ने लिखा कि कोरोनिल अब डब्ली एचो सर्टिफाइड है बीजेपी प्रवक्ता संजू अर्मा ने ट्वीट किया और कहा कि पतंजली कोरोनिल को DCGI और WHO का अप्रूबल मिलना नरेंद्र मोधी की सफलता है जैसे ही ये WHO से सर्टिफिकेशन की बात फ्यलने लगी पतंजली आयूरवेद के मैनेजिंग डिरेक्टर बाल कृष्ण ने ट्वीट किया कि ड्रक्स कंट्रोलर जेनरल ओफ इंडिया यानि DCGI जो कि भारत सरकार के अंधीद हैं उसने कोरोनिल को गुड्स मैनिफाक्टरिंग प्राक्टिस यानि GMP से स्विक्रित सर्टिफिकेट ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रॉड़क्त यानि CPP दे दिया था एक और ट्वीट में उन्होंने बताये कि CPP लाइसेंस ड्रक्स कंट्रोलर के अनुरूप ही दिया गया है पतंजली ने बताये कि कोरोनिल को सेंट्रल ड्रक्स स्टैंडर्ड कंट्रोल और्गनाइजेशन के आयूस सेक्षन की तरफ से WHO सर्टिफिकेशन स्कीम के तहट सर्ट certificate of pharmaceutical product यानी CPP मिला है ये भी मालूम पड़ा कि पेश किये डेटा के आधार पर आयूश मिनिस्ट्री ने को बतार COVID-19 में सहायक उपाय या कहें कि supporting measure चिन्हित किया है आपको मामला थोड़ा complicated लग रहा होगा इसे मैं आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करता हूँ WHO certification scheme WHO ने अपने सदक से देशों के बीच दवाओं के लेन देन की सुविधागे ले शुरू की थी इसमें होता यह है कि अगर कोई company कोरोनिल इंपोर्ट करना चाहती है तो वो पतंजली के पास जाएगी और उसे कहेगी कि DCGI ने कोरोनिल को लेकर जो CPP जारी किया है वो दे अगर पतंजली वो CPP दे देगी तो दवा इंपोर्ट की जा सकेगी अब मामला यह है कि पतंजली के पास CPP तो है लेकिन इसे इशू किये जाने में WHO का कोई रोल होता ही नहीं है तो आखिर किस बिना पर यह कहा जाने लगा कि कोरोनिल को WHO की मनजूरी मिल गई है संयुक्त संगठन ने साफ शब्दों में कहाए कि उसके प्रतीक चिन का इस्तिमाल किया जाना गैर कानूनी है यहां पतंजली लगातार WHO का नाम ले रही है आप इस मामले पर आल्ट न्यूज की साथ ही पूजा चौधरी की डीटेल रिपोर्ट आल्ट न्यूज डॉट इन पर जाकर पढ़ सकते हैं आप चलेंगे अगले फैक्ट चिक की तरफ जो है भारती सेना से जुड़ा हुआ पूर्वी लद्दाथ में LAC पर 9 महीने दोनों देशों की सेनाओं के बीच तना तनी के बाद फरवरी के दूसरे महीने में चीनी सेना के पीछे हटने की खबरे आई सोचल मीडिया पर भारती सेना दोरा रिलीज किये गए इस वीडियो के इर्दगिर्धी एक वीडियो शेयर किया जा रहा था इसमें वर्दी धारी आदमियों को पहाड़ी इलाके में जैसे भी मशीनों के साथ देखा जा सकता है ट्विटर हैंडल एक दरेट श्रीश अंडर्सकोर वन नाइन एट सेवन ने ये वीडियो जिस कैप्शन के साथ शेयर किया उसके उताबिक जब देड़ सो चीनी टैंक और पांच सो चीनी सैनिक इलाका खाली करके गए तो भारती सेना ने उनके बंक कर उखाड़े हमें मालूम चला कि एसल में ये उत्तरा खंड में हाल ही में आई आपदा के बाद राहत और बचाव कारे का वीडियो है इस वीडियो में ITBP यानि इंडो टिबिटन बॉर्डर पुलिस के जबान दिख रहे हैं खुद ITBP के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ये वीडियो ट्वीट किया गया था अगला फैक्ट चेक है अर्विन केजरिवाल से जुड़ा हुआ जहां उनकी एक क्लिप काफी वाइरल हो रही है गुजरात में 21 फरवरी को निकाय चुनाओ के लिए मद्दान होना था आमादमी पार्टी पहली बार गुजरात में निकाय चुनाओ लड़ रही थी इसी सब के बीज दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का 14 सेकंड का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ वीडियो में अर्विन केजरिवाल क्या बोल रहे हैं आप देखिए और सुनिए अगर मेरे खिलाफ विरोध करोगे तो मैं कुचल दूँगा और गुजरात वालो जो कर सकते हो मेरा बिगाड सकते हो तो बिगाड लो गुजरात के सूरट शहर से भाजपा विधायक हर्ष संगवी ने ये वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा केजरिवाल जी गुजरात से इतनी नफरत क्यों फेस्बुक पेज शिफु जी ने ये वीडियो पोस्ट करते हुए इसे 2002 का बताया है उनके पोस्ट के मताबिक ये वीडियो अर्विन केजरिवाल की गुजरात से नफरत दिखाता है हर्ष संगवी के ट्वीट पर रिपलाई करते हुए आमादमी पार्टी गुजरात ने वाइरल वीडियो के साथ मूल वीडियो ट्वीट किया इस वीडियो में लिखा है आने वाले स्थानिय सुराज के चुनाव में हार देखकर डरी हुई भाजपा ने अर्विन केजरिवाल का एडिटेट वीडियो शेयर कर भ्रामक दावा किया अब हम आपको अर्विन केजरिवाल की पूरी बात सुना देते हैं इस से मालूम चल जाएगा कि उनके भाशड के एक हिस्से को काट कर गलत संदर्व में उसे पेश किया जा रहा था अनन्दी बेन पटेल कुछ चीजे उनकी मानती नहीं थी तोनों ने उसको बदल के विजयरूपानी ले आए अब विजयरूपानी तो बताते हैं पूरा उनका ठपा है जो अमिद्शा कहते हैं विजयरूपानी वही करता है तो अमिद्शा की पूरे गुजरात को चेतावनी है पूरे गुजरात को चैलेंज अमिद्शा का कि मैं तो गुजरात ऐसे ही चलाऊंगा अगर मेरे खिलाफ विरोध करोगे तो मैं कुचल दूँगा और गुजरात वालो जो कर सकते हो मेरा बिगाड सकते हो तो बिगाड लो तो ये थे इस बार के बीते हफते के टॉप फैक्ट चेक्स इन सभी फैक्ट चेक्स के बारे में या और भी घलत जानकारियों दावों की सचाई जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट altnews.in slash hindi पर जा सकते हैं अंग्रेजी में पढ़ने के लिए altnews.in ही काफी होगा वीडियो के फार्म में इन फैक्ट चेक्स को पाने के लिए जैसे कि आप अभी देख रहे हैं सब्सक्राइब करें altnews के यूट्यूब चैनल को और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर जरूर करें लोगों तक पहुंचने में ये हमारी मदद करेगा और साथ ही misinformation के खिलाफ इस लड़ाई में हम और मजबूत हो सकेंगे मेरा नाम है केतन और altnews में अपना भरोसा यूँ ही दिखाते रहें आपका भरोसा हमारी ताकत शुक्रिया